Namaste dear students, welcome to all. स्वागत है आप सभी का PT education पे एक बार फिर से। आज है हमारा सेशन नंबर 200, तो डबल सेंचुरी हमारी हो चुकी है, 200 sessions of learning, daily current affairs, news analysis. इसमें हमने हर तरीके की बात की, पॉलिटिक्स से रिलेटेड, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, कुछ और भी आस्पेक्ट्स पे बात की, कुछ इकोनॉमिक पहलुओं पे बात की। तो आज का जो हमारा सेशन है 200 सेशन, हम ये डेडिकेट कर रहे हैं बायोडाइवर्सिटी, हॉटस्पॉट्स, कंजर्वेशन चीज़ों को। रिसेंटली एक अभी न्यूज़ आई है DISC FOOTED BAT. क्या होते हैं DISC FOOTED BAT, ये भी आपको बता देंगे। मेंस पेपर की बात करें तो जीएस पेपर 3 में इसका रेलेवेंस सबसे ज़्यादा है। 200 sessions, और जो 200 सेशन है हमने किसको दिया है, एनवायरनमेंट को। क्यों दिया है एनवायरनमेंट को? क्योंकि अभी आप देख ही रहे हैं कि किस तरीके से नेचर ने लोगों की बैंड बजा रखी है। तो नेचर के आगे, मदर नेचर के आगे, मदर अर्थ के आगे तो कोई भी नहीं है सुप्रीम, राइट। चलिए, तो इन कुछ बिंदुओं में हम जो है आज का अपना ये लेक्चर कंप्लीट कर लेंगे। सबसे पहला बिंदु है, India's first bamboo dwelling bat with sticky disc has been found near Nongkhyllem wildlife sanctuary in Meghalaya. तो भारत का जो पहला bamboo dwelling bat with sticky disc ये कहाँ पे पाया गया है? नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मेघालय के अंदर पाया गया है। इस बैट स्पीसीज का जो नाम है इसे कहते हैं यूडिस्कोस्पस डेंटिकुलस, जिसमें इनके जो पैड्स होते हैं, यानी कि बैट का जो ये वाला पैड होता है आगे, उसका जो थंब होता है वो डिस्क टाइप का होता है, ऐसा कुछ होता है, डिस्क टाइप का होता है। एंड ब्राइट ऑरेंज कलरेशन, और इस पे ब्राइट ऑरेंज कलर लगा हुआ होता है। They also find in South China, Vietnam, Thailand, Myanmar, यहाँ पर जो है ये ज़्यादातर पाए जाते हैं। और साथ ही साथ ये बैम्बू यानी जो आपके बम्बू हैं उनके तनों के अंदर के जो इंटरनोडल स्पेसेस हैं उसमें ये पाए जाते हैं। आईयूसीएन स्टेटस की इनकी बात करें तो ये लीस्ट कंसर्न आईयूसीएन स्टेटस के हैं। भारत में कुल कितने बैट स्पीसीज हैं? तो भारत में कुल 130 बैट स्पीसीज हैं, जिसमें से मेघालय के पास 66 ऐसे DISC FOOTED BATS हैं जो कि पूरे भारत में किसी भी राज्य में सबसे हाईएस्ट हैं। प्रोटेक्टेड एरियाज की अगर बात करें तो ये तो DISC FOOTED BAT से रिलेटेड कुछ कुछ उसकी बातें थी, उसकी कुछ विशेषताएं थी। अब मेघालय की अगर बात करें पर्टिकुलरली तो मेघालय में जो प्रोटेक्टेड एरियाज है वो 5.06% है उनके पूरे ज्योग्राफिकल एरिया का। यहाँ पर 2 नेशनल पार्क हैं, 4 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और एक बायोस्फीयर रिजर्व है, राइट। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, जैसे ये देखिए आपके सामने चार्ट होगा, तो ये प्रोटेक्टेड एरियाज हैं मेघालय के अंदर में और उनका एरिया दिया हुआ है, किस डिस्ट्रिक्ट में लाई करते हैं और कहाँ कहाँ स्टैब्लिश हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि कितने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, 4 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, 2 नेशनल पार्क हैं और एक बायोस्फीयर रिजर्व है। तो ये मेघालय की कुछ बातें हैं। मेघालय में अगर इनमें बात करें तो मेघालय में कौन-कौन से प्राइमेट्स पाए जाते हैं, तो स्टम्प्ड टेल मैको, <clears throat> Assamese macaque, northern pigtail macaque. Carnivorous में अगर हम बात करें तो बंगाल टाइगर है, क्लाउडेड लेपर्ड है एंड लेपर्ड है। बियर्स में अगर बात करें तो सन बियर है, स्लोथ बियर है, एशियाटिक ब्लैक बियर है। नौकरेक नेशनल पार्क की अगर हम बात करें जो कि आपका मेघालय के अंदर ही आता है, तो नोकरेक नेशनल पार्क ये आपका पूरा ईस्ट गारो हिल से लेके वेस्ट गारो हिल्स तक फैला हुआ है और कहा जाता है कि ये भारत के जो सब हिमालयन रेंज है, हिमालय की जो पर्वत श्रेणी है, उसमें सबसे लीस्ट डिस्टर्ब फॉरेस्ट ट्रैक है। यहाँ पर जो फौना पाए जाते हैं वो हैं आपके <clears throat> Indian elephant, hoolock gibbons, capped langur, clouded leopard. तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ, जैसे कि आपके पास ये रहे, ये है आपके पास गारो हिल्स में, ये देखिए आप इंडियन एलिफेंट है ये, ये हुलोक गिबन है गारो हिल्स में, ये केप्ड लंगूर है बागमारा में, और ये स्लो लॉरिस भी है, राइट। तो ये सारी चीज़ें जो है कहाँ पाई जाती हैं, मेघालय के अंदर में ये पाई जाती हैं, ये उनका फौना है। साथ ही साथ अगर नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की अगर बात करें तो ये ईस्टर्न हिमालयन बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट में पाया जाता है। और एक और ख़ास बात कि अगर हम वाइल्ड लाइफ शेड्यूल वन की बात करें, यहाँ लिख लेते हैं, अगर हम wild life wild life schedule one की अगर बात करें तो इसमें कितने स्पीसीज हैं, इसमें 140 स्पीसीज हैं, जिसमें से 30 स्पीसीज जो हैं आपके मेघालय में पाए जाते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। 30 स्पीसीज किसमें पाए जाते हैं, मेघालय में पाए जाते हैं। और नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये सब कुल मिला के ये पूरा प्रोटेक्टेड एरियाज मैंने आपको बता दिया है। मैप पे अगर थोड़ा देखना चाहें तो ये उनका नेटवर्क है मेघालय का, जैसे आप ये देख सकते हैं यहाँ पे बायोस्फीयर रिजर्व है, राइट, ये नेशनल पार्क है, यहाँ पर दो यहीं आपस में जुड़े हुए हैं, और ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, राइट। तो ये इस तरीके से है, ये पूरा मतलब एक पार्ट है मेघालय का। तो और आपको कुछ चीज़ें और ध्यान रखनी है कि मेघालय की बाउंड्री लगती किस किस स्टेट्स के साथ है और किस देश के साथ, क्या बांग्लादेश के साथ मेघालय बाउंड्री शेयर करता है? तो आपके लिए आज का पहला सवाल कि क्या बांग्लादेश के साथ मेघालय बाउंड्री शेयर करता है या नहीं करता? कमेंट थ्रेड में अपने आंसर को ज़रूर दीजिएगा। इसके साथ साथ ब्लैक DISC FOOTED BAT, इसको ध्यान आपको ज़रूर रखना है। अब आते हैं अपने क्विज पे। तो ये हमारा क्विज आज का, Nongkhyllem wild life sanctuary is located in. तो नोंगखाइलम जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये कहाँ पर लोकेटेड है? आसाम में, मेघालय में, अरुणाचल प्रदेश में या मणिपुर में? क्या होगा सही जवाब जरूर बताइए। तेरहवां क्विज है ये आज का हमारा। तो Nongkhyllem wild life sanctuary is located in And the correct answer is Meghalaya. Meghalaya में ये लोकेटेड है। ये आज के लेक्चर से हमने देख ही लिया, राइट। तो ये हुआ हमारा आज का लेक्चर खत्म। 200 सेशन ऑफ लर्निंग कैसा लग रहा है आपको ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ जो सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं उसका अच्छे से जवाब दीजिए। बने रहिए हमारे साथ। आइए खुद को एनरोल कीजिए इकोनॉमी के क्रैकर कॉम्बो कोर्स में, करके दिखाएंगे स्पिरिट के साथ। चार बड़े कोर्सेज हैं, छः महीने की वैलिडिटी है, आपको काफ़ी जो है वो इसमें मज़ा आएगा। और पीटी के सब्सक्रिप्शन कोर्सेज भी ऑन है, एक महीने के लिए, छः महीने के लिए। Ideals for professionals, civil services aspirants, MBAs and college students. Current affairs की एनुअल कंपाइलेशन जो आ चुकी है बुक स्टोर पे, लिंक पर क्लिक कीजिए और अपना पढ़ना शुरू कीजिए। रिवीजन टाइम बहुत हाई है, माना कि लॉकडाउन लग गया है। आपसे एक जनरल जनरली सवाल कि आप जिस शहर से हैं क्या वहाँ पर लॉकडाउन लग चुका है? अगर नहीं लगा है तो क्या वहाँ पे आसार दिख रहे हैं? कैसा लग रहा है आपको ज़रूर बताइएगा। हम बैक टू स्क्वायर पोजीशन में फिर से वापस आ चुके हैं जहाँ पिछले साल थे। खैर कोई बात नहीं, ये तो चलता ही रहेगा। इसी तरीके से मिलते रहेंगे, बढ़ते रहेंगे। टिल देन टेक केयर, नमस्ते, जय हिंद।